हैलो दोस्तों, दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर रेनी वैकेंसी के साथ चैसा कि आपने थमनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है टाटा पावर की तरफ से यहाँ पे बहुत बढ़ी अपर्चिनिटी निकाली गई है बेसिकली यहाँ पे कौन को नप्लाई कर सकता है क्या eligibility criteria रहने वाले और अपने को कैसे apply करना इस्टा है बेस्टा पूरा process बदाने वाला हूँ वीडियो को पूरा देखिएगा बिना skip किये अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे eligibility criteria क्या रहेगा उसके बर में देखे अगर आपन यहाँ पे diploma किया है तो आप apply कर सकते हैं तीसर अगर आपने यहाँ पे bbtek कर रखा है तो भी आप यहाँ पे eligible रहेंगे देखिए branches यहाँ पे सारी कि सारी eligible है अगर आपने किसी भी ट्रेड में ITA किया है किसी भी branch में diploma bbtek किया है और अगर आप fresher category में आते हैं मतलब कि candidate यहाँ पे बिलकुल eligible रहने वाले ठीक है इंडिया में कहीं से भी ब्लॉंग करते हैं किसी भी state से ब्लॉंग करते है तो आप यहाँ पे eligible रहेंगे all India candidate यहाँ पे apply कर पाएगा एक रुपया भी आपको pay नी करना free कही है यह form में मतलब कि 0 रुपय form fees यहाँ पे रहने वाली apply process वीडियो के अंदर बता दूँगा तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को like नी किया है तो मेरे भाई वीडियो को like कर देना और जो आपका like का target रहेगा 700 प्लस आपको like करवा देने अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को दबा के share कर द वीडियो आपको उसी से relevant देखने को मिलीगी और indirectly आपको वहाँ पर फायदा होने वाले तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर ले पास में जो घंटी वाला icon उसको दबा दे ताकि आपको next वीडियो को notification सबसे पहले मि graduate के लिए एक amazing opportunity by unacademy unacademy carrier assess 2.2 के part 1 में amazing response मिलने के बाद अब आ रहा है carrier assess 2.2 part 2 और part 3 part 2 27 अगस को होने जा रहा है जिसमें बड़ी बड़ी companies के industry expert like Tata Steel L&T के expert आपको देखने को मिलेंगे और आपके साथ अपना experience share करेंगे कि आपको बदाएंगे वो कि आप अपने carrier को कैसे stable कर सकता है core engineering sector के अंदर जब इस session end होगा तब 7.15 पे आपका recruitment eligibility test होगा जिसमें अगर आप 50 score करेंगे तो आप carrier assess 2.2 part 3 के लिए participate कर सकता है यह आपका recruitment drive रहेगा जहांपे आपको JSW, ABB ज आप चीज़ें यहीं नहीं खतम होती, unacademy लेकर आया है कुछ grand reward उन लोगों के लिए जो की test में अच्छा perform करेंगे जैसा कि यहाँ पर आप देख सकता है scholarship आपको देखने को मिलेगा एक करोड रुपय का, autograph Mercedes आपको देखने को मिल जाएगी, celebrity के द्वारा, premium headphone आपको दे स्क्रीन पे आ चुका है, तो आप अपने interest के according, session को attend कर सकते हैं, और अगर आपसे कोई भी coupon code मांगा जाए, तो नौकरी 01 आप coupon code डालना मत भूलिएगा, सारे link description मैंने दे रखें, तो आप आप हाँ पे check out कर सकते हैं, और ध्यान रखिएगा Saturday 27 अगस्त को आपकी होने वाली यह class तो पैर को 3 वजे, let's crack it, अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर आपको apply कैसे करना है उस process के बारे में, तो देखा जाए apply process बड़ा ही simple सा रहेगा, जो steps आपको मैं बता रहा हूँ, उनको आपको directly follow करना है, और आप directly अपनी mobile के तुर आप्लाइ कर सकते हैं, ना इसमें laptop चीए ना इसमें PC चीए, बस आपके पास एक mobile और बढ़िया internet connection यहाँ पे होना चीए, रही बात apply link है, वो मैंने आपको description में provide करा दिया है, as well as मैंने telegram channel पे भी upload कर दिया है, और telegram channel का link आपको comment box में pin किया हो मिल जाएगा, आप directly वहाँ पी click करके telegram channel को join कर लीजेगा, further more jobs update के लिए, PDFs के लिए, notes के लिए, आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, तो बात कर लेते है, apply के बारे में, तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपको Google open करना है, आपको यहाँ पे देख सकते है, search बार दिख रहे है, Tata Power लिखना है, आप साइड में search का option दिख र यहाँ पे आपके सामने ऐसी website open हो जाएगी, जैसा कि आप अभी screen पे देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे आपके सामने एक top पे एक option दिखेगा, यहाँ पे 3.com को करना है, उस पे click, जैसे click करेंगे यहाँ पे आपको option दिखेगा, carrier का, तो plus वाले icon पे आपको कर देना है, click, जैसे click करेंगे, तो यहाँ पे आप scroll down करेंगे, pressure का option दिखेगा, तो आपको fresher वाले option पे कर देना है, click, जैसे click करेंगे, यहाँ पे आपके सामने एक new tab open हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे screen पे देख पा रहे है, carrier, opportunity, pressure यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो भी vacancy यहाँ आपके सामने कैसा tab open हो जाएगा, जैसा कि आप इस screen पे देख पा रहे है, job search का यहाँ पे tab open हो जाएगा, यहाँ पे आपको start वाले button पे कर देना है, click, जैसे start वाले button पे click करेंगे, तो यहाँ पे आपके सामने search result के अंदर 10 hints आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, और यहा आप एक chart mention किया, job posting, यहाँ पे functional area, country, employment, reference code, publish date का publish हो, इसके बारे में भी यहाँ पे इन्होंने mention कर दिया है, ध्यान रखेएगा, जो job आपको दिखाई दे रही है, publish कभी भी हुई हो, expire नहीं हुई, तो आप जरूर से apply करेए, क्योंकि जब जोब की पूरी की पूरी सीटे fill हो जाती है, तब इसको expire किया जाता है, तो अभी तक आपके पास opportunity है, time है, आप इसको बढ़ सकते हैं, और वीडियो अगर आप दो दिन बाद, तीन दिन बाद या दस दिन बाद देख रहे हैं, आपको यहाँ पे job show नहीं हो रही, मतलब समझना कि job expire हो गई है, ओके, तो आप किस चीज का ख्याल रखना है, अब बात कर लेते हैं, वन बाई वन वेकेंसी के बार में, तो लीड इंजिनियर का वेकेंसी सेफटी के अंदर, तो यहाँ पे कौन को ने अप्लाइ कर सकता है, लाइक अगर आपने डिपलोमा किया है, किसी भी ब्रांच में, उसके तो भी आप अप्लाइ कर पाएंगे, अप्लाइ कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से अगर आप जानना चाते हैं कि सेफटी के अंदर आपको डिपलोमा कहां स्थे करना चाये, तो उसके लिए वीडियो जल्दी से जल्दी लेके आने वालो, क्योंकि सेफटी के अंदर बहुत ही अच्छी opportunity रहती है अगर आप कोई भी plant देखें कहीं पे भी देखें वहाँ पे एक safety engineer का requirement रहता ही रहता है क्योंकि safety के अंदर competition बहुत कम है अगर आपने किसी भी diploma में किसी भी branch में diploma किया या फिर किसी भी branch में engineering कर रहा है लाइक bb.tech कर रहा है bb.tech किया है किसी भी branch में आप apply कर सकते है और अगर आपके पास safety के अंदर diploma है तो बहुत अच्छी बात है कहते ना सोने पे स्वाग है नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं आप apply कर दीजे अब next vacancy जो आपको देखने को मिलेगी बाकि सारी अपने काम की vacancy नहीं non-technical vacancy है platform architecture की vacancy यहाँ पे देख पार है GT ठीक है graduate engineer trainee यहाँ पे operation के अंदर है अगर आपने bb.tech की है तो आप apply कर सकते है ठीक है यहाँ पे और किसी भी branch में कर रहा है bb.tech तो भी apply कर सकते है pressure candidate बिल्कुल apply कर सकते है क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है graduate engineer trainee ठीक है department आपका operation का देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आगर आपका badge कोई सब यह किसी भी year में आप pass out like 2022 में भी है तो भी आप apply करिए ठीक है chances रहेंगे आपकी यहाँ पे selection होने के अगली vacancy है यहाँ पे दो टाइप की vacancy है supervisory trainee का operation के अंदर और CSP के अंदर ठीक है तो दो department आपको देखने को मिलेंगे तो यहाँ पे कौन को न eligible उसके बार में मैं थोड़ आपको clear कर देता हूँ यहाँ पे अगर आपने IT की है ठीक है अप्लाइ कर सकता है और अगर आपने diploma किया तो भी अप्लाइ कर सकता है ठीक है supervisory trainee यह position के लिए diploma और IT दोनों eligible रहेंगे IT कोई भी trade चलेगा ठीक है all trade eligible ठीक है आपने किसी भी trade में है ठीक है तो आप अप्लाइ कर सकता है अगर आपने bbtek किया है electrical के अंदर तो ही आप अप्लाइ कर सकते है civil और mechanical वाले यहाँ प्लाइ नहीं कर सकते है वो उपर अप्लाइ कर पहेंगे GT operation के अंदर civil वाले भी अप्लाइ कर सकते है mechanical वाले भी अप्लाइ कर सकते है EC वाले भी अप्लाइ कर सकते है graduate engineer training operation department आपको एक option दिखेगा apply का तो आप directly apply वाले button पे click करेगा यहाँ पे आजाएगा आपका application wizard का ठीक है तो आपके सामने application wizard का option आएगा तो directly आपको यहाँ पे क्या करना है इस firm को आपको submit करना है और यहाँ पे normally है आप इसको submit कर सकता है yes I have read the data privacy statement and policy I accept it, register all option पे click करके इसको register कर देना है then फिर आपको continue करके इस firm को पूरा बर देना है मैंने इस पे काफी वीडियो भी बनाए ठीक है apply process पे उसका link में आपको description में दे दूँगा उसका पच्छे से देख लेना apply process समझा रख है ठीक है और अगर आपको कोई भी doubt है कुछ भी चीज आपको पूछ नहीं है कुछ समझ में नहीं तो आप नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं और हाँ अपने branch को जरूर से mention कर देना किस branch में अपने diploma भी बीटे किया है और किस trade के अंदर आपना IT किया ताकि आने वाली next वीडियो उसी से relevant आपको देखने को मिलेगे तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो को like करेगा शेयर करेगा वोगों तक जिनको job की need and comment करके जरूर बताना कि आप कौनसी आपसेर्च करता है ताकि वह job आपके लिए हम लास सके और WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने description में link दे रखा है अब directly वहाँ पे click करके join कर सकते है All the very best, चैहिन